रोहित मोबाईल मक्रोनिया का सबसे बड़ा मोबाईल सुरूम जहां आपको मिलेंगे थोक एबम कम रेट पर मोबाईल तो आधार काड लाएं और पांच मिनिट में मोबाईल ले जाएं अमारा पता है खाद गोदान के बाजू से मक्रोनिया चोरहा साज़ाई कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि पैनिक नह करे हां सावधान रहे सतर करे मास्ट उसका भरपुरूपयोग करे और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना इन बातों को हमें भूलना नहीं है आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्म विश्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है हमारी इनोवेटिव स्पिरीड भी बढ़ रही है आज देश के पास अठारा लाख आइसोलेशन बेट्स हैं पांच लाख आउक्सिजन सपोर्टेड बेट्स हैं एक लाख चालिस हजार आइसीऊ बेट्स हैं आइसीऊ और नोन आइसीऊ बेट्स को मिला दें तो नब्वे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी हैं आज देश में तीन हजार से जादा पी एसे ऑक्सिजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं चार लाख ऑक्सिजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तयार करने में सहायता की जा रही हैं उन्हें परियाप तो टेस्टिंग किर्ज भी मुहया कराई जा रही हैं साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाए का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हतियार है और दूसरा हतियार है वैक्षिनेशन हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुई है बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेशिस, सप्लाइचेन, डिस्टिबुशन, ट्रेइडिंग, आईटी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल सोला जनवरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामुहिक प्रयास और सामुहिक इच्छा शक्ती है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत पुर्वा और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैंसे 61% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैंसे लगभग 90% लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारतवास ही इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे विस्तारित और कठीन भवगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम की द्रश्टी से महत्वपन राज्य जैसे गोवा उत्राखन हिमाचल जैसे राज्यों ने शत्प्रतिशत सिंगल डोज वैक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाउं में जब शत्प्रतिशत वैक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोष होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिट्मेंट का और देश के सामान्य मानवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विश्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली DNA वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई सुरू से ही वैज्ञानिक सिध्धानतों वैज्ञानिक परामर्श और वैज्ञानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देशवासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्णा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही है लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्गता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी बैज्यानिक सुझाओं के आधार पर ही इत्ताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाएं पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को मर्बिलिटी किसे ग्रस्त है उन्हें कब वैक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्तितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए है भारत ने अपनी स्थिती परिस्तिति के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही है विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैज्ञानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वैक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैज्ञानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभववों को देखते हुए आज कुछ निर्णन लिए गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्पस का तेओहार भी हैं तो मुझे लगा कि इस निर्णे को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों 15 साल से 18 साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वैक्सिनेशन प्रारब होगा दोहजार बाइस में तीन जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन के द्रश्टी से सरकार ने निर्ण लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोज भी प्रारंब की जाए इसकी शुरुवात 2022 में 10 जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयू वाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाक योग्य हैं इसको ध्यान में रखते हुए 60 वर्षे उपर की आयू के को मर्मिडिटी वाले नागरीकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्सिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जन्वरी से प्रारम होगा साथियो मेरा एक आगरह है कि अफ़ा भ्रह्म और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे है उनसे बचना चाहिए हम सभी देश वाच्चों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबता बहुत बहुत धन्यवाद अगर इस्प्रेस न्यूज के वीडियो अगर आप यूटूब पे देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजे और अगर यही वीडियो आप फेस्पूक पे देख रहे हैं तो उन्हें लाइक कीजे और अगर आप कमेंट लिखना चाहते तो कमेंट भी लिखिए और आपका दिन शोब हो मंगल मैं हो यही हम इश्वार से प्रात्ना करते हैं नमस्कार प्रात्ना करते हैं